प्रीव्यू शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात, अगर आप ये प्रीव्यूज पहली बार देख रहे हैं, जस्ट साइनेजेस का मतलब यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ। अगर यहाँ टिक है, जैसे आप देख सकते हैं पिच के नीचे टिक है, इसका ये मतलब है कि जो पिच है वो प्लेयर को सूट करती है। क्रॉस है मतलब वहां पे खराब है, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है क्रॉस मतलब उन, उस प्लेयर का स्पेसिफिक का फॉर्म खराब है। उसके अलावा यहाँ आपको दिख रहा है एक opportunity meter on the top right and risk meter on the bottom right. तो अपॉर्चुनिटी मीटर जितनी ज्यादा ज्यादा उतनी ज्यादा अच्छा, मतलब प्लेयर को ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगा इन द गेम. जैसे जायसवाल ओपनिंग करते हैं तो उनकी अपॉर्चुनिटी ज्यादा बढ़ जाती है, या अगर आप कोई ऑलराउंडर का प्लेयर कार्ड देखेंगे तो वहां पे भी अपॉर्चुनिटी थोड़ी ज्यादा होगी, एज लाइकली ज्यादा है कि वो ज्यादा खेलें। रिस्क मीटर एक मिक्स चीज है, बॉलर्स के लिए ज्यादा हो तो बेहतर एंड बैटर्स के लिए कम हो तो बेहतर, क्योंकि अगर बैटर कम रिस्क लेता है मतलब आपको ज्यादा फैंटेसी वैल्यू दे सकता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं विद जॉस बटलर। वाइल अगर ज्यादा रिस्क ले रहा है मतलब बाउंड्री बोनस पॉइंट्स की अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, बट ये भी चांस है कि जल्दी आउट हो जाए। तो रिस्क मीटर जितना कम बेहतर फॉर द बैटर एंड जितना ज्यादा फॉर द बॉलर उतना बेहतर, क्योंकि अगर एग्रेसिव बॉलर है तो विकेट लेने के चांस ज्यादा। एंड रिस्क ड्रॉप का क्या मतलब है कि क्या सिचुएशन में आप इस बैटर को ड्रॉप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है although can be cramped with balls close to the body, मतलब अगर कोई पेसर है सामने वाली टीम में जो उस तरीके की बॉलिंग करता है तो आप चांस ले सकते हैं उस स्पेसिफिक बैटर पे। तो ये हुए मतलब इन स्पेसिफिक चीजों का। एंड अब चलते हैं प्रीव्यू की तरफ।
लखनऊ वर्सेस डीसी का ये मुकाबला एंड खेला जाएगा एट the Ekana इन लखनऊ। एक अच्छा खासा मुकाबला ये एंड विन प्रेडिक्शन इस गेम के लिए लखनऊ सुपर जायंट्स की तरफ अच्छी खासी टीम लगी है इन गुड फॉर्म एंड कुछ टॉप फॉर्म में प्लेयर्स भी आ रहे हैं यहाँ पे। सो होगा एक इंटरेस्टिंग गेम। लीग्स हमारी होंगी एज यूजुअल जैसे हम खेलते हैं। एंड गिव अवे मत मिस करिएगा ऑन mymaster11 App का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे ये इंटरेस्टिंग कॉन्टेस्ट भी चल रहे हैं। स्मॉल एंट्री फीस में बहुत सारे बड़े prizes and cars, phones and bikes, बहुत सारे rewards, so ensure that you don't miss out on that. चलते हैं straight toward the tactical corner for this game, DC और एलएसजी के बीच। तो ओपनिंग साइड दोनों टीम्स की यहाँ पे स्ट्रॉन्ग, शॉ वाना एक तरफ, केएल एंड क्यूडी के दूसरी तरफ। मिडिल ऑर्डर्स की बात की जाए तो पंत एंड स्टब्स दूसरे साइड, पूरन, स्टोइनिस, डीडीपी दोनों थोड़े inconsistency in terms of middle order, कभी कोई और आ जाता है ऊपर एंड इन प्लेयर्स का भी फॉर्म कभी अच्छा कभी खराब लगा है अब तक इस लीग में। उसके अलावा फिनिशिंग ऑर्डर दोनों टीम्स के लिए थोड़ी सी इनएक्सपीरियंस, रिनाउंड फिनिशर्स नहीं कहूंगा यहाँ पे। While bowling side of things की बात की जाए तो एलएसजी के लिए जो मेन प्रॉब्लम है उनकी पावर प्ले बॉलिंग है। तो शॉ जैसे जो खिलाड़ी हैं अगर मनीमरन सिद्धार्थ को ठीक से खेल गए तो एक अच्छी पारी खेल सकते हैं, स्पिन ठीक ठाक ही खेल लेते हैं एंड कुछ एक्सप्रेस पेस या मूवमेंट हम एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। डीसी की बात की जाए तो खलील एंड ईशांत, खलील थोड़ा सा थ्रेट पोज कर सकते हैं एज लेफ्ट आर्म पेसर्स के सामने एलएसजी के टॉप ऑर्डर का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। उसके अलावा मिडिल ऑर्डर बॉलिंग दोनों टीम्स की strong, rather middle overs bowling.
एंड कुलदीप अगर वापस आते हैं तो वहां पे और भी स्ट्रेंथ हो सकती है। वाइल नोकिया का फॉर्म कुछ खास नहीं रहा in the death for DC, इस गेम में आएंगे against a inexperienced lower order, तो हो सकता है कि यहाँ पे मे बी कुछ विकेट वो ले जा पाए। तो ये रही टैक्टिकल कॉर्नर की बात। अब चलते हैं आगे की तरफ। उससे पहले remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. Final teams and updates आपको वहीं पे मिलेंगी। दोनों Twitter एंड टेलीग्राम के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अगर आप नए हैं चैनल पे तो बेल आइकन जरूर हिट करिए and like always remember to like, comment, share and subscribe ताकि ये कंटेंट और लोगों तक पहुंच पाए एंड अपने दोस्तों के साथ बिल्कुल इसे शेयर करिएगा। अब चलते हैं आगे के वेदर रिपोर्ट की तरफ। क्लियर सनी वेदर इस गेम के लिए, sunny shift till the games begin, उसके बाद ऑफ कोर्स रात हो जाएगी यहाँ पे, तो एक क्लियर वेदर इस मुकाबले के लिए। एंड पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो लास्ट कुछ गेम्स में हमने देखा है कि सेकंड इनिंग्स में बैटिंग के लिए थोड़ी सी बेहतर हो जाती है, बट फर्स्ट टेन ओवर्स यहाँ पे खेलना बेहतर होता है across both innings, while second ten जो latter half of the innings है दोनों गेम्स में थोड़ा सा मुश्किल रहा है टू बैट इन। तो इस बात का ध्यान रखिए कि जो टॉप ऑर्डर बैटर्स हैं उनका काम थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जैसे बॉल थोड़ी यहाँ पे सॉफ्ट हो जाती है तो पिच में वहां पे होल्ड करके आती है, इस बात का ध्यान रखिए। उसके अलावा एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो Mayank Yadav is not expected to play, Mitchell Marsh is not expected to play, तो काफी चेंजेस यहाँ पे हो सकते हैं अक्रॉस बोथ इलेवेंस, बट ये है अभी के लिए जो इलेवेंस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभिषेक पोरेल लास्ट गेम में ऊपर आए थे, ललित यादव भी टीम में आए थे एंड उसके अलावा अगर कुलदीप फिट हो जाते तो आ जाएंगे, बट अभी तक वहां पे भी कोई कंफर्मेशन नहीं। वाइल एलएसजी की बात की जाए तो मोहसिन खान अगर फिट हैं, बट अगेन नो कंफर्मेशन की कौन आएंगे उस स्लॉट में फॉर मयंक यादव। तो ये हुई एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की बात। रिमेंबर कि mymaster11 पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करिए क्योंकि वहां पे एंट्री फीस है थोड़ी सी कम, तो यहाँ पे आप बचा लेंगे आपके कुछ crucial rupees. And investment leader board भी चल रहा है, तो जैसे आप लीग ज्वाइन करेंगे आपकी रैंकिंग इस इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में भी बढ़ती जाएगी। अब चलते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स की तरफ एंड यहाँ पे पहले खिलाड़ी हैं क्विंटन डिकॉक, अच्छे फॉर्म में लगे हैं। लास्ट गेम थोड़े लो स्कोर पे आउट हो गए in front of Umesh Yadav, but ठीक ठाक average versus DC and at Lucknow, तो डेफिनेटली बेस्ट टीम में आप इन्हें पिक करेंगे, स्पेशली क्योंकि सामने वाली टीम में अगर खलील को ठीक से खेल गए तो ईशांत के सामने एक अच्छी पारी यहाँ पे बना सकते हैं। केएल राहुल का भी एक मैचअप है इस गेम में जो हम आगे मैचअप सेक्शन में डिस्कस करेंगे, वर्सेस डीसी 29 की एवरेज एंड एट लखनऊ 39 की एवरेज, तो यहाँ पे ठीक ठाक नंबर्स इनके एंड डेफिनेटली बेस्ट टीम में ये भी रहेंगे, आज आपको कीपिंग वैल्यू भी देके जाएंगे। देवदत्त पाडिकल कुछ खास फॉर्म में लगे नहीं है एंड वापस मैचअप्स इनके फेवर में नहीं। एट लखनऊ दो मैच में सिर्फ 16 रन एंड वर्सेस डीसी 28 की एवरेज, तो बेस्ट टीम में लेना मुश्किल होगा। ऑफकोर्स कभी भी फॉर्म में वापस आ सकते हैं तो एक दो ग्रैंड लीग टीम्स में लीजिएगा, उसके अलावा बेस्ट टीम में तो नहीं ले पाएंगे। निकोलस पूरान अच्छे खासे फॉर्म में लगे हैं, definitely will be in the team, 32 की average versus DC and at Lucknow 9 match में 159 run, so really good numbers. Of course वो एवरेज थोड़ा सा लो एट लखनऊ, बट अब पिच काफी डिफरेंट फ्रॉम लास्ट ईयर, तो वापस इनसे आप रन यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फिर है यहाँ पे आयुष बदोनी, फॉर्म कुछ खास रहा नहीं है, ऑल्सो अपॉर्चुनिटी ऑफ कोर्स इतनी मिली नहीं उन्हें, ज्यादातर प्रेशर सिचुएशंस में ही आए हैं। ये सिर्फ एक जीएल पिक ही बनेंगे, आज फिनिशिंग ऑर्डर में आते हैं तो फैंटेसी वैल्यू भी आपकी यहाँ पे कम हो जाती है इनके साथ, बट ठीक ठाक प्लेयर है डाउन द ऑर्डर। मार्कस स्टोइनिस आ सकते हैं उनके ऊपर, उनके नीचे, depending on the situation. 4 matches 76 run versus DC and at Lucknow 9 matches 222 run. ज्यादातर बॉलिंग कर नहीं रहे, लास्ट गेम में भी सेकंड इनिंग्स में इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे ये आउट हो गए थे, बट हो सकता है इस गेम में बॉलिंग के लिए भी यूज किया जाए। बिश्नोई एंड क्रुनल पांड्या दोनों लेफ्ट आर्म लेफ्ट हैंडेड बैटर्स के अंदर बॉल वहां पे टर्न करते हैं, दोनों टीम्स में भर भर के यहाँ पे लेफ्ट हैंडर्स हैं in the top order, so हो सकता है स्टोइनिस का रोल बन सकता है with the ball in this game. फिर चलते हैं क्रुनल पांड्या की तरफ वर्सेस डीसी, 10 मैचेस 152 रन 5 विकेट्स। जैसे मैंने कहा लेफ्ट हैंडेड बैटर्स के सामने कुछ तकलीफें हो सकती है एंड बट इनका भी फॉर्म कुछ ठीक है, यहाँ पे लास्ट गेम में 3 विकेट्स लेके आए हैं, विद द बैट भी थोड़ा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो प्रोबेबली बेस टीम में फिट इन कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से एक 50-50 पिक इस मुकाबले में, एज अगर एक आध ओवर खराब गया तो हो सकता है कि कोटा यहाँ पे कंप्लीट ना करें। सेम फॉर रवि बिश्नोई, रवि बिश्नोई तो बहुत अच्छा डाल रहे हैं, फिर भी अपने ओवर्स कंप्लीट नहीं कर रहे यहाँ पे, एंड वो हमने पैटर्न देखा है जब लेफ्ट हैंडर होता है क्रीज पे तो इन्हें बॉलिंग नहीं मिलती, एंड जैसे मैंने कहा इन दोनों टीम में भर भर के टॉप ऑर्डर में लेफ्ट हैंडर्स हैं, सो हो सकता है कि इस गेम में भी इन्हें पूरा कोटा ना मिले। लेट्स सी कि किस तरीके से ओवर्स डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। नवीन उल हक 5 मैचेस 5 विकेट्स, या पहले बॉलिंग में डेफिनेटली लेंगे, सेकंड बॉलिंग में 50-50 चॉइस, एज ज्यादातर इनके ओवर्स भी रैंडमली स्प्रेड होते हैं, एंड एलएसजी में हमने देखा है कि ज्यादातर बॉलर्स के साथ कोई प्रिडिक्टिव ऑर्डर नहीं है कि कौन सा बॉलर कब आएगा। यश ठाकुर बहुत ही अच्छा लास्ट गेम इनका, बट दिल्ली का मिडिल एंड फिनिशिंग ऑर्डर काफी अच्छा, तो मैं वापस उस तरीके कोलैप्स नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अगर अपफ्रंट मूवमेंट होगी तो इन्हें लूंगा, एल्स I know कि वाइल फॉर्म अच्छा है, मैं आई थिंक इन्हें इस गेम में बेस टीम में तो नहीं ले पाऊंगा। मोहसिन खान एक ठीक ठाक चॉइस एंड अपफ्रंट वापस ये भी मूवमेंट पे डिपेंड करते हैं, तो डेथ ओवर्स में कुछ तकलीफें हो सकती है इस टीम को, एज नवीन के अलावा कोई खास डेथ ऑप्शन इनके पास है नहीं। मयंक यादव नहीं खेलेंगे मुकाबला, मोस्टली एक हफ्ते के लिए रूल्ड आउट है। अब चलते हैं दिल्ली कैपिटल्स की तरफ। यहाँ पे डेविड वार्नर अगेन कुछ इंटरेस्टिंग मैचअप्स इनके वर्सेस एलएसजी, कुछ खास नंबर्स नहीं, तो ऑफकोर्स बेस टीम में रहेंगे, बट ग्रैंड लीग्स पे इन पे आप चांस ले सकते हो based on his data and numbers against this team. Plus जो मैचअप्स है वो हम आगे मैचअप्स वाले सेक्शन में डिस्कस करेंगे। बेस टीम में आप चांस मत लेना क्योंकि यहाँ पे जब when the ball is hard नहीं हो तभी बेस्ट बैटिंग कंडीशंस होती हैं, एंड ये वही सिचुएशन में बैटिंग करेंगे। पृथ्वी शॉ ये मेरे हिसाब से एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं इस मुकाबले में एट लखनऊ, अब तक सिर्फ 12 रन एक मैच में, बट आई थिंक कि सामने क्योंकि एक ऐसा कोई बॉलर नहीं है जो upfront ball at pace move करे, तो इनका गेम वहां पे बिल्कुल बन सकता है and his attacking shots can give you lot of boundary bonus points. Abhishek Porel last game में ऊपर आए थे, I don't know इस गेम में वापस वो सिचुएशन में आएंगे कि नहीं, बट ऑलरेडी बहुत सारे कीपिंग ऑप्शंस हमारे पास, सो I don't think कि बेस टीम में इन्हें जगह मिल पाएगी। Rishabh Pant really good player, 2 matches 83 runs versus LSG। कुछ इंटरेस्टिंग मैचअप्स, एक वर्सेस बिश्नोई, एक वर्सेस क्रुणाल पांड्या, बट, uh, देखा जाए तो based on the situation I think वो मैचअप्स वापस उनके फेवर में जा सकते हैं if they are bowled against him, and form इनका अच्छा लगा है एंड कीपिंग वैल्यू भी आपको ये देके जाएंगे। ट्रिस्टन स्टब्स एक और कीपिंग कीपर बैटर्स मिडिल ऑर्डर में, फॉर्म इनका अच्छा लगा है, but I think Bishnoi and Krunal इनको थोड़ा सा परेशान कर सकते हैं, एज ये तब आएंगे जब प्रॉब्ली 10-12 ओवर्स यहाँ पे खत्म हो जाएंगे, so batting will not be that easy by the time he comes, so base team में लेना मुश्किल होगा बेस्ड ऑन फॉर्म आप grand league. Axar Patel 3 matches 58 run and 1 wicket, इन्हें भी वही तकलीफ होगी in front of Pooran, Padikkal and Quinton de Kock. Overs यहाँ पे कट सकते हैं इनके। हमने देखा था वर्सेस केकेआर जब लेफ्ट हैंडर्स वहां पे अटके हुए थे इन द मिडिल ऑर्डर, तो इनको एक ही ओवर मिला था एट लखनऊ, एक मैच 16 रन एंड एक विकेट। तो अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा टर्न होगा इन द ट्रैक तो आप इन्हें बैक कर सकते हैं, एल्स मे बी बेस टीम में इन्हें ड्रॉप किया जाए। फिर यहाँ पे ललित यादव ऑफ स्पिनर है, सो एक पंट पिक बनेंगे आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए, बट उतने हाई क्वालिटी के प्लेयर नहीं है कि आप सीधा इन्हें बेस टीम में ले पाए। कुलदीप यादव खेलते हैं तो एक बहुत अच्छी पिक हो जाएंगे इस गेम में, बट अब तक no confirmation on his availability. 3 matches 3 wickets versus LSG, तो ठीक ठाक नंबर्स यहाँ पे। Mukesh Kumar no wickets versus LSG और एट लखनऊ, सिर्फ एक जीएल पिक, ये भी लास्ट गेम तो नहीं खेला था इन्होंने। ईशांत शर्मा वर्सेस एलएसजी नहीं खेले, एट लखनऊ भी नहीं खेले, एंड uh, जिस तरीके की बॉलिंग करते हैं इन द पावर प्ले कुछ खास मदद होती नहीं at Lucknow, so of course base team में इन्हें भी नहीं ले पाएंगे। Anrich Nortje will be in my base team, even though form कुछ खास नहीं रहा है क्योंकि जिस फेज में डालते हैं वहां पे जिस दिन पे चले तो विकेट्स बहुत सारे आएंगे इनके, एंड uh, इसलिए इन्हें ड्रॉप करना उस फेज में काफी मुश्किल हो जाता है। फिर चलते हैं जाय रिचर्डसन की तरफ। लास्ट गेम में हमने देखा कि बिफोर द डेथ ओवर्स ही इनके ओवर्स वहां पे यूज किए गए थे, सो मे बी इतना उन्हें अपॉर्चुनिटी ना मिले, एंड ये ज्यादा रिलाई करते हैं ऑन पेस एंड बाउंस जो लखनऊ में हम ज्यादातर एक्सपेक्ट करेंगे नहीं, बट क्वालिटी प्लेयर हैं, इन्हें आप जीएल में कुछ टीम में ट्राई कर सकते हैं जहां पे आप एलएसजी के टॉप ऑर्डर को नहीं बैक कर रहे हैं। Khaleel Ahmed I think base team में जगह इन्हें मिल सकती है, मैचअप्स भी इनके इंटरेस्टिंग एंड फॉर्म भी इनके साथ रहा है, so definitely will pick him. He also has some variations up his sleeve. Mitchell Marsh unlikely to play this game. फिर चलते हैं यहाँ पे मैचअप्स की तरफ। डेविड वार्नर वर्सेस रवि बिश्नोई, 3 बार आउट हुए हैं 11 और 16। डोंट बी सरप्राइज अगर पावर प्ले में ही आ जाए वहां पे रवि बिश्नोई। केएल राहुल वर्सेस अक्षर पटेल 22 ऑफ 34, वापस स्ट्राइक रेट काफी खराब एंड अच्छा खासा सैंपल साइज, सो वापस अक्षर पटेल के लिए भी एक opportunity to come in the power play.
बट दूसरी तरफ है क्विंटन डिकॉक, तो अगर मैचअप सही नहीं बैठा तो क्विंटन डिकॉक वहां पे काफी कैप्चर कर सकते हैं। केएल राहुल वर्सेस खलील अहमद सिर्फ 96 की स्ट्राइक रेट एंड एक बार आउट हुए हैं। So another matchup to watch out for. And Quinton de Kock versus Nortje, 67 और 43 स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा, बट साथ साथ में 3 बार भी आउट हुए हैं, तो ये होगा एक battle of fire in this game. तो ये हुए आज के मैचअप्स। अब बनाते हैं हमारी आज। So we start with the keeping section here. Rishabh Pant, Quinton de Kock, KL Rahul and Nicholas Pooran, चारों को आप बेस टीम से नहीं छोड़ सकते। अभिषेक पोरेल ने भी लास्ट गेम खेला एंड कुमार कुशाग्र भी एज इम्पैक्ट प्लेयर आए थे। सो ऑफ कोर्स इन्हें कंसिडर कर सकते हैं, दोनों क्वालिटी प्लेयर्स है, बट बेस टीम में नहीं ले पाओगे। David Warner top quality choice and while matchups numbers कुछ खास नहीं, बट क्वालिटी प्लेयर है एंड अपना समय लेके खेलते हैं एट द स्टार्ट, तो फैंटेसी वैल्यू आपको उनसे उस, उस तौर से मिली जाती है। इस सेक्शन से मार्कस स्टोइनिस एक बहुत ही अच्छी चॉइस होंगे एंड uh, साथ साथ में यहाँ पे अक्षर पटेल एंड क्रुणाल पांड्या ठीक ठाक चॉइसेस कहूंगा, बट क्योंकि सामने इतने सारे लेफ्ट हैंडर्स है, स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स तो नहीं कहा जा सकता। बॉलिंग सेक्शन से मेरी पहली पिक होगी खलील अहमद, क्योंकि ऑफ कोर्स अच्छे खासे रिदम में लगे हैं एंड सामने कुछ फेवरेबल मैचअप्स। रवि बिश्नोई भी एक इंटरेस्टिंग पिक बन सकते हैं इस गेम में, तो डेफिनेटली उन्हें बैक करूंगा। एंड एनरिक नोकिया, जैसे मैंने कहा, जिस पेस पे डालते हैं इन्हें ड्रॉप करना बहुत मुश्किल, क्योंकि फेज एंड पेस दोनों इनके फेवर में। अब अगर एलएसजी पहले बॉलिंग करती है तो यहाँ पे मैं चला जाऊंगा विद नवीन उल हक, एक ठीक ठाक चॉइस बनेंगे। एंड अगर आपको सेफ जाना है तो लास्ट दो स्लॉट्स में आप इनके साथ जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि ओवर्स इन्हें मिल जाए based on based on their experience. अगर आपको थोड़ा सा रिस्की जाना है तो आप जा सकते हैं विद एक्स्ट्रा बैटर्स। पृथ्वी शॉ एक अच्छी पिक बन सकते हैं फ्रॉम दिस सेक्शन एंड उसके अलावा फिर आप एक ऑलराउंडर यहाँ पे पैक कर सकते हैं बिटवीन अक्षर और क्रुणाल, हुएवर बॉल सेकंड। अभी के लिए मैं अक्षर को इस स्लॉट में फेवर करूंगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइसेस की बात की जाए तो सारे कीपर्स यहाँ पे अच्छे चॉइसेस बनेंगे। ऑलराउंडर्स पे डिपेंड करना कुछ इजी नहीं होगा इस गेम में। वाइल बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए तो वापस कोई भी स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस नहीं होगा, इस फॉर्म कंसिस्टेंटली किसी का भी रहा नहीं है। तो अभी के लिए केएल एंड मेरे हिसाब से क्विंटन ठीक ठाक चॉइसेस बन सकते हैं, क्योंकि आपको एक ठीक ठाक स्टार्ट ये देंगे इन द टॉप ऑर्डर. उसके अलावा जो भी फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन और चेंजेस होंगे वो मैं आपको बता दूंगा ऑन टेलीग्राम। टेलीग्राम का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां पे आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। अब चलते हैं आज के ग्रैंड लीग ऑप्शंस की तरफ। तो ग्रैंड लीग ऑप्शंस की यहाँ पे बात की जाए, Khaleel Ahmed low select dark horse pick and Ravi Bishnoi. High select dropless bomb होंगे ट्रिस्टन स्टब्स, क्योंकि आएंगे बिश्नोई के सामने तो उतना इजी नहीं होगा उन्हें पिक करना for Tristan Stubbs. While GLCVC options की बात की जाए तो batting first David Warner, batting second bowling first Nortje Naveen, क्योंकि डेथ बॉलिंग वैल्यू आपको मिलेगी उनसे एंड दोनों सिचुएशंस में केएल एंड क्यूडी के बहुत अच्छी चॉइसेस यहाँ पे बन सकते हैं। तो ये रहा हमारा आज का प्रीव्यू। आई होप आप सभी को पसंद आया हो। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। एंड Exchange22 पिक्स करंटली तो लाइव नहीं हुई जब तक मैंने प्रीव्यू रिकॉर्ड किया, हेंस वो इस गेम में इंटीग्रेट नहीं हो पाया। Do remember to like, comment, share and subscribe, and see you all very soon with another preview.